Hello guys, welcome to my channel H N classes. तो हम लोग पढ़ रहे थे class12 physics की पहला चैप्टर जो है electrostatic charges and fields. Okay, तो आज ये लेक्चर नंबर 16 है और आज इस लेक्चर में हम लोग पढ़ेंगे ये topic electric field due to a point charge and multiple charges. ठीक है, तो multiple charges जो है इसको हम लोग क्या बोलते हैं, सिस्टम ऑफ चार्जेस भी बोलते हैं। ठीक है, ओके, तो इस टॉपिक को हम लोग अच्छे से डिटेल्स में देखेंगे और नेक्स्ट क्लास में इसके ऊपर बेस्ट क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। ठीक है, तो देखो सपोज एक चार्ज है, एक चार्ज पॉजिटिव मान लेते हैं, तो हमें पता है पॉजिटिव चार्ज से electric field निकलते हैं। ठीक है, तो हर डायरेक्शन में पॉजिटिव चार्ज से electric field निकलेंगे और अगर नेगेटिव चार्ज हुआ तो उस चार्ज के अंदर electric field आएंगे, एंटर होंगे। ठीक है, ये है बेसिक रूल। और जो electric field को ड्रॉ करने के रूल है तो इसको हम लोग यहाँ पे परपेंडिकुलर बनाना होगा। ठीक है, perpendicular to the surface of the charge. Okay, तो देखो सपोज मैंने इसको मिटा देते हैं, सपोज मैंने एक चार्ज लेके आया। ठीक है, थोड़ा बेसिक से चीज़ों को देखते हैं, है ना, तब आप अच्छे से फील कर पाओगे। ठीक है, ओके, देखो ध्यान से, सपोज ये, ये क्या है, पॉजिटिव चार्ज है ना, तो सपोज मैंने यहाँ पे एक चार्ज लेके आया, पॉजिटिव चार्ज ही मान लो, ठीक है, नेगेटिव भी लेके आ सकते हो। ठीक है, तो उस केस में क्या होंगे, ये जो पॉजिटिव चार्ज है ये इसको फोर्स लगाएंगे इस डायरेक्शन में, तो दोनों के बीच में एक डिस्टेंस है लेट्स से आर, तो ये जो फोर्स है इस फोर्स को हम बोलेंगे रिपल्सिव फोर्स या रिपल्सन। ओके, तो ये जो फोर्स की वैल्यू होंगे ये कूलम्ब ने दिया था कितना, के Q Q by R square होंगे। यस, अगर दोनों क्यू क्यू है तो चार्ज या ओके। तो देखो ये जो फोर्स है ये फोर्स are से क्या होता है, इनवर्सली प्रोपोर्शनल, मतलब आर इंक्रीज होंगे तो फोर्स कम होंगे, अगर ये जो आर डिक्रीज होंगे तो फोर्स ज़्यादा होंगे। ठीक है, ये आपको मालूम है बेसिक चीज़ें। अभी देखो अगर ये चार्ज मैंने यहाँ पे लेके आया तो क्या होंगे, तो उस केस में ये फोर्स कम होंगे, है कि नहीं? यस, नहीं होंगे, क्या होंगे, फोर्स ज़्यादा होंगे। क्यों? क्योंकि आर कम हो गया ना अभी। ओके, तो आर इतना हो गया, पहले इतना था। ठीक है, तो आर ज़्यादा था तो फोर्स कम था, है ना, यस, और आर कम था तो फोर्स क्या होंगे, ज़्यादा हो जाएंगे। ठीक है, यहाँ तक ओके। देखो ध्यान से, तो यहाँ पे आर कम है तो फोर्स क्या होंगे, ज़्यादा होंगे, वही ना इनवर्सली प्रोपोर्शनल का मीनिंग।
जानते हो आप लोग ये? ओके, तो बेसिकली मैं बोल रहा हूँ यहाँ पे अगर आर चेंज होंगे तो फोर्स भी चेंज होंगे। और एक चीज देखो, एक फॉर्मूला हमें मालूम है कि F is equal to Q into E, ठीक है, ये हमने देखा था लास्ट क्लास में। ओके, तो अगर फोर्स चेंज होंगे क्या Electric field भी चेंज होंगे? हाँ बोलो, यस, इलेक्ट्रिक फोर्स भी Electric field भी चेंज होंगे। तो फोर्स चेंज होंगे तो Electric field भी चेंज होंगे, ठीक है। ओके, यहाँ तक हमें अच्छे से समझ में आया। तो देखो, जब आर चेंज किया, आर को कम किया तो इलेक्ट्रिक फोर्स ज़्यादा हुआ, यानी इलेक्ट्रिक फोर्स चेंज हुआ, तो बेसिकली Electric field भी क्या हुआ, चेंज हुआ। तो इसका मतलब यहाँ पे, यहाँ पे इस पॉइंट पे इसको ऐसे ड्रॉ करते हैं, तो इस पॉइंट पे जितना Electric field होंगे, ठीक है, जितना Electric field होंगे इस पॉइंट पे Electric field क्या होंगे, ज़्यादा होंगे, ठीक है। तो यहाँ पे इस पॉइंट पे इस चार्ज का Electric field जितना होंगे, यहाँ पे Electric field क्या होंगे, ज़्यादा होंगे, क्योंकि ये जो डिस्टेंस है अभी कम हो गया, ठीक है। तो बेसिकली अगर एक चार्ज है सपोज, तो एक चार्ज यहाँ पे है, तो यहाँ पे जो Electric field होंगे सपोज E1 मान लिया, इस पॉइंट पे जो Electric field होंगे सपोज E2 मान लिया, ओके। तो इस केस में Electric field E1 कम होंगे Electric field E2 से, ठीक है। तो इस केस में ये जो Electric field है चार्ज के अराउंड जो पॉइंट्स लिया हमने, उस पॉइंट पे जो Electric field है वो Electric field कितना होंगे उसके एक फॉर्मूला है, ठीक है। तो फॉर्मूला को ध्यान से देखो, ओके। तो लेट्स से ये पॉजिटिव चार्ज है, तो इस पॉइंट पे Electric field चाहिए हमें, तो ये Electric field की फॉर्मूला क्या होंगे, E is equal to K Q by R square, ठीक है। तो ये होंगे Electric field के फॉर्मूला, ठीक है। तो इसको कैसे निकल सकते हो, इस फॉर्मूला की मदद से निकल सकते हो, क्योंकि देखो ध्यान से, अगर मैंने यहाँ पे एक चार्ज लेके आया सपोज Q, ओके, तो इस चार्ज को जब लेके आया तो इस केस में दोनों के बीच में फोर्स लगेंगे, तो कौन सी फोर्स, ये फोर्स लगेंगे, है कि नहीं, F is equal to K Q Q by R square, okay. तो ये फॉर्मूला हमें मालूम है। अगर मैं इसे लिखूं F is equal to F is equal to Q E, तो यहाँ से मैं क्या लिख सकता हूँ, E is equal to F by Q, है कि नहीं, यस। तो F की वैल्यू कितना है, F की वैल्यू इतना है K Q Q by R square, और नीचे ये Q आ जाएंगे, है कि नहीं। तो एक Q कैंसिल हो जाएंगे, आंसर आएंगे K Q by R square, ठीक है। तो ये फॉर्मूला आ गया Electric field का, ठीक है। तो ये जो K है, K की वैल्यू कितना है, one by four pi One by four pi epsilon naught, फिर यहाँ पे लिखोगे क्यू बाय आर स्क्वायर, ठीक है। तो ये जो फॉर्मूला है ये Electric field का फॉर्मूला है, ठीक है। तो बेसिकली अगर एक चार्ज है उससे थोड़ी दूरी पे एक Electric field मिलेंगे और उस इलेक-, उस Electric field की फॉर्मूला इतना सा है, ठीक है। तो अभी नेक्स्ट ये जो है forces, uh, electric field due to multiple charges, और हम बोल सकते हैं सिस्टम ऑफ चार्जेस, इसको देख लेते हैं। और यहाँ पे हम लोग बात करेंगे superposition principle के, ठीक है। ओके, आप लोग वीडियो को पॉज करके इसे लिख लेना। तो देखो ध्यान से, एक्चुअल में सपोज यहाँ पे एक चार्ज है, पॉजिटिव चार्ज, ओके। तो यहाँ से इतनी दूरी पे, ओके, इस चार्ज को मान लेते हैं क्यू वन, ठीक है, ये क्यू वन चार्ज है। इतनी दूरी पे लेट्स से आर वन दूरी पे इसको क्या मिलेंगे, Electric field मिलेंगे। क्योंकि ये पॉजिटिव चार्ज है, Electric field निकलेंगे यहाँ से, ठीक है। तो इस पॉइंट पे जो Electric field मिलेंगे उसकी जो डायरेक्शन होंगे वो डायरेक्शन इस डायरेक्शन में होंगे, ठीक है। और ये जो Electric field है इसको सपोज बोल दिया ई वन, क्लियर है यहाँ तक, ओके। तो फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे और एक चार्ज लिया क्यू टू, ये भी पॉजिटिव है, तो इस केस में ये डिस्टेंस को सपोज बोला आर टू, ओके। तो electric field at this point due to this charge will be in this direction, ठीक है। इसको बोला सपोज ई टू। तो लेट्स से यहाँ पे एक क्यू थ्री लिया, ओके, ये भी पॉजिटिव है, इस डायरेक्शन में Electric field होंगे, इसको हमने बोला ई थ्री, ओके। तो ये जो तीनों Electric field है because of this three charges, इन सब का क्या है, डायरेक्शन है, मतलब ये वेक्टर क्वांटिटी है। तो ऑब्वियसली Electric field vector quantity है, ओके। तो देखो ये जो पॉइंट है इस पॉइंट का नाम दे देते हैं सपोज पी, ओके। तो अगर आपसे पूछे कि इस पी पॉइंट पे टोटल Electric field कितना होंगे, तो आप क्या बोलोगे, ऑब्वियसली इस पी पॉइंट पे इसके लिए, इसके लिए, इसके लिए जो Electric field मिल रहा है सेम पॉइंट पे, वो टोटल Electric field कितना होंगे, sum of all the electric fields, ठीक है। तो superposition principle वही हमें कहते हैं, ठीक है। तो सुपरपोजिशन मतलब एक्चुअल में सुपरपोज मतलब क्या होता है, एक के ऊपर एक, ठीक है। तो जो सुपरपोज का एक्चुअल मीनिंग होता है कि जो सम करना, टोटल निकलने के लिए हम लोग इंडिविजुअल चीज़ों को सम करेंगे, एड अप करेंगे, ठीक है। तो यानी सुपरपोज करेंगे बोल सकते हो, ठीक है। तो देखो यहाँ पे ये जो superposition principle, ये superposition principle कहता क्या है, जब हमने फोर्स पढ़े थे, Coulomb's force, Coulomb's force due to multiple charges और सिस्टम ऑफ चार्जेस जब पढ़े थे, वहाँ पे भी ये superposition principle use हुआ था, ठीक है। तो superposition principle कहते हैं कि sum of all the, sum of all the individual, इंडी क्या लिखा मैंने, इंडिविजुअल क्या लिखा, हाँ, ओके, इंडिविजुअल, इंडिविजुअल, ओके। तो sum of all the individual electric fields, electric fields, आप लोग एग्जाम में इस तरह से शॉर्टकट नहीं लिख के आना, ठीक है, पूरा फुल इलेक्ट्रिक लिखना, ठीक है। तो ये जो sum of, uh, all the individual electric fields gives the net, net को हम टोटल भी बोलते हैं, ठीक है, total electric field at point P, point P। और इसको ऐसे भी लिख सकते हो कि total electric field at point P is equal to sum of all the individual electric field, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने एक चीज गलत लिखा, ठीक है। तो गलत कौन सी चीज लिखा आप लोग यहाँ पे वीडियो को पॉज करके अगर डिटेक्ट कर पाए हो तो कमेंट सेक्शन में बोलो, ठीक है। तो मैं यहाँ पे दिखा देता हूँ। देखो यहाँ पे ये जो electric field है, ये electric fields vector form में है, ओके। तो यहाँ पे सिर्फ मैग्नीट्यूड ही नहीं है, क्या है साथ में डायरेक्शन भी है। तो ये जो सम करोगे तो आप किसका सम करोगे, वेक्टर्स का सम करोगे। तो इसलिए यहाँ पे लिखना होगा कि फैक्टोरियल सम, क्या लिखोगे, फैक्टोरियल सम, ये इंपॉर्टेंट है। तो factorial sum of all the individual electric fields gives the net और total electric field at point P। तो मैं साथ में इस चीज़ को यहाँ पे समझा देता हूँ कि अगर फैक्टोरियल वर्ड नहीं लगाओगे, मतलब फैक्टोरियल सम नहीं करोगे तो क्या दिक्कतें हो सकते हैं, ठीक है। देखो ध्यान से, सपोज यहाँ पे एक कुछ है चीज़, ओके, तो फोर्स तो ऑब्वियसली फैक्टर क्वांटिटी होते हैं ना। तो इसके ऊपर सपोज इस डायरेक्शन में फोर्स लग रहा है, ओके, एफ वन फोर्स, और इसका वैल्यू है टेन न्यूटन लेट्स से। तो इसके ऊपर इस डायरेक्शन में एफ टू फोर्स लग रहा है, ये भी लेट्स से टेन न्यूटन ही, ठीक है। तो सेम फोर्सेस एक ही बॉडी पे लग रहे हैं। तो अगर मैंने बोल दिया total force is equal to कितना लग रहा है, दोनों का sum F one plus F two, तो आंसर कितना आएगा, टेन प्लस टेन इज ट्वेंटी। तो मैंने ये बोल दिया। तो क्या आप इससे एग्री कर रहे हो? हाँ नहीं, क्यों? क्योंकि इस बॉडी के ऊपर टोटल फोर्स जीरो लग रहा है, ठीक है। जब टोटल फोर्स जीरो लग रहा है तो ये बॉडी इधर उधर मूव नहीं करेंगे। तो मैंने क्या किया, सिर्फ मैग्नीट्यूड्स का एडिशन करके यहाँ पे टोटल फोर्स इस बॉडी पे ट्वेंटी निकाल दिया, तो ऑब्वियसली गलत है, है कि नहीं? यस। तो हमें क्या करना होगा, फैक्टोरियल सम करना होगा, क्योंकि फैक्टर, फोर्स फैक्टर क्वांटिटी होता है, ठीक है। तो ये फोर्स फैक्टर क्वांटिटी होता है, तो हम क्या करेंगे, total force is equal to factorial sum of all the individual forces, ठीक है। तो यहाँ पे जब हम फैक्टर क्वांटिटी सम करेंगे, फैक्टर सम करेंगे, तो क्या होंगे, यहाँ पे एफ वन की वैल्यू टेन लिखा सपोज, प्लस लिखा, और एफ टू की वैल्यू लिखेंगे माइनस टेन। क्यों? क्योंकि ऑपोजिट डायरेक्शन समझाने के लिए हम एक के आगे क्या लगाएँगे, माइनस लगाएँगे, ठीक है। तो नेट फोर्स कितना आ जाएँगे, जीरो न्यूटन, ठीक है। तो इसका मतलब इस बॉडी के ऊपर टोटल फोर्स जीरो लग रहा है, ठीक है। यहाँ तक आया समझ में? ओके। सिमिलरली यहाँ पे भी आप देख सकते हो, अगर तीनों का सपोज टेन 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 वैल्यू है, ई वन का टेन, ई टू का टेन, ई थ्री का टेन वैल्यू है, ठीक है। उस केस में इस पॉइंट के ऊपर total force, total electric field कितना लगेंगे, थर्टी लगेंगे, अगर हम फैक्टोरियल सम नहीं करें तो, ठीक है। लेकिन अगर फैक्टोरियल सम करेंगे तो क्या करेंगे, इन दोनों का पहले रिजल्टेंट निकालेंगे। कैसे निकलते थे एक बार देख लो। तो यहाँ पे मैं ज़्यादा डिटेल में जा रहा हूँ क्या? हाँ बोलो, यस, कमेंट सेक्शन में बोलना, अगर इतना डिटेल में नहीं चाहिए तो मुझे बोलना, ठीक है। अगर और डिटेल में चाहिए तो भी बोलना, ये ठीक है, मतलब इस तरह जो मैं समझ रहा हूँ इतना डिटेल में, तो ये अगर ठीक है तो वो भी बोल देना, ताकि मुझे फीडबैक मिले, है कि नहीं? ओके गुड। तो देखो पहले क्या करेंगे, इन दोनों का फैक्टोरियल सम निकालेंगे। कैसे? पैरेललोग्राम लॉ, इस डायरेक्शन में एक फैक्टर होंगे, ठीक है। तो इसको लिखा मतलब इन दोनों को आ, नहीं लिखने से भी होंगे, ठीक है। तो इसका और इसका रिजल्टेंट है ये, तो फिर दोनों ये और ये रह जाएँगे, और इसका और इसका क्या करेंगे, रिजल्टेंट निकालेंगे, ठीक है। तो जो फाइनल होंगे that will that will be the electric field at this point P, ठीक है। तो हम लोग सीधा मैग्नीट्यूड को सम नहीं कर पाएँगे, कर सकते अगर वो फैक्टर क्वांटिटीज है तो, ठीक है। तो यहाँ पे ये फैक्टोरियल सम लिखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, और ये चीज़ जो मैंने बोला एक्सप्लेन की यहाँ पे, ये चीज़ आपको ncert बुक या रेफरेंस बुक कहीं पे भी नहीं मिलेंगे, ठीक है। तो आप लोग इसको ऐसे नोट करके रखना, ठीक है। तो यहाँ पे हम लोग क्या लिख सकते हैं कि ये जो electric field है that will be equal to E one plus E two plus E three, ठीक है। ऐसे लिख सकते हैं, प्लस डॉट डॉट डॉट, या तो और लिखो ई एन लिख दो, ठीक है। तो अभी देखो इसको हम लिख सकते हैं के, के का वैल्यू तो आप जानते हो one by four pi epsilon, बार बार लिखना नहीं है, ठीक है। तो देखो के यहाँ पे लिखोगे Q one by R one square, ठीक है। तो प्लस के लिखेंगे K Q two by R two square, ठीक है। प्लस के लिखेंगे, इसको मिटाना होगा, हम्म, तो यहाँ पे लिखेंगे K Q three by R three square plus लिखेंगे डॉट डॉट ऐसे K Q N by R N square, ठीक है। तो देखो और एक बार यहाँ पे क्या मैं गलत लिखा या सही लिखा, देखो ध्यान से। हम्म, क्या लग रहा है, गलत लिखा मैंने, ठीक है। क्या गलत लिखा, ये जो ई वन है ये तो वेक्टर है, यहाँ पे क्या कहीं पे वेक्टर दिख रहा है, नहीं दिख रहा है, ठीक है। तो इसका मतलब यहाँ पे क्या लगाना होगा, यूनिट वेक्टर्स लगाना होगा, ठीक है। तो यूनिट वेक्टर्स का काम क्या है, वो सिर्फ डायरेक्शन को ऐड करेंगे वहां पे, ठीक है। ये क्या है, मैग्नीट्यूड है, इस मैग्नीट्यूड पे डायरेक्शन लगाना होगा क्योंकि ये वेक्टर क्वांटिटी है। तो यहाँ पे हम यूनिट वेक्टर लगाएंगे आर वन कैप, ठीक है। यहाँ पे लगाएंगे आर टू कैप, यहाँ पे आर थ्री कैप और यहाँ पे आर एन कैप लगा देंगे, ठीक है। और एक चीज़ हमें मालूम है, ये जो यूनिट वेक्टर है, सपोज एक यूनिट वेक्टर एन कैप है, इसको हम लिख सकते हैं N vector by magnitude of N, okay. इस तरह लिखते हो ना मैग्नीट्यूड, ओके। तो बार बार ऐसे ना लिखने से भी कोई दिक्कत नहीं है, सिर्फ एन लिख दो, हम समझेंगे कि मैग्नीट्यूड है। ठीक उसी तरह R cap is equal to R vector by R हो जाएंगे, ओके। तो इस आर वन को क्या लिखोगे, के, के को कॉमन ले सकते हो, Q one by R one square, ठीक है। तो ये आर वन को क्या लिखोगे, R one cap, sorry R one vector by R one, ठीक है, प्लस के, यहाँ पे लिखोगे के तो कॉमन लिया ना, okay, Q two by R two square और यहाँ पे R two, R two vector by R two, ठीक है, वो फॉर्मूला यूज किया, plus Q three by R three square और यहाँ पे लिखोगे R three vector by R three plus dot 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 plus क्या लिखोगे Q N by R N square और यहाँ पे R N vector by R N, ठीक है। देख लो एक बार, ओके। तो यहाँ पे ब्रैकेट लगाना होगा। हम्म, आया समझ में यहाँ तक, ओके, इजी ये सब चीज़ें है ना, ओके। तो देखो, लेकिन मतलब क्या है कि डिटेल्स में और बेसिक से देखना होता है चीज़ों को, ठीक है। और जो ये टॉपिक पर है इसके ऊपर जब हम लोग क्वेश्चन सॉल्व करेंगे तो ये टॉपिक और मतलब ऐसा एकदम इजी हो जाएंगे, है ना, ओके। तो अभी क्या करोगे, ये जो आर वन है इसको यहाँ पे मल्टीप्लाई करोगे, क्यूब हो जाएंगे। तो मैं यहाँ पे, यहाँ पे कर देता हूँ ना, बार बार क्या लिखने का, लेकिन आप लोग लिखना, ठीक है। तो ये आर टू क्यूब हो जाएंगे और इससे मल्टीप्लाई करो, ये भी क्यूब हो जाएंगे, ओके। तो ये आर एन, ये भी क्यूब हो जाएंगे, ठीक है। तो इसको मॉडिफाई करके अच्छे से लिखो, ओके, ठीक है, कर पाओगे आप लोग, ओके, स्मार्ट हो आप लोग, ठीक है। तो ये सब उतना टफ चीज़ें तो नहीं बोलूँगा मैं, टफ है नहीं, ओके, लेकिन आप लोगों को प्रैक्टिस करना होगा थोड़ा सा, ठीक है। दो तीन बार वीडियो देखो, या तो मतलब एक ही बार देख, जब देखोगे तब लिखते जाना चीज़ों को, ठीक है, तब एकदम दिमाग में बैठ जाते हैं, क्लियर हो जाते हैं चीज़ें, ठीक है। Okay, thank you.